Chandrayaan तीन के सामने आया उल्कापिंड। ISRO ने वैज्ञानिकों की बुलाई इमरजेंसी मीटिंग। क्या Chandrayaan3 बचा पाएगा खुद को उल्कापिंड से? आखिर उल्कापिंड कितना हानि पहुंचाएगा चंद्रयान को? इस वक्त की सबसे बड़ी और बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है कि अभी अभी Chandrayaan3 के सामने एक बहुत बड़ा उल्कापिंड का झुंड आ गया है और इस उल्कापिंड के झुंड से Chandrayaan3 को बचना बहुत जरूरी है, नहीं तो इस उल्कापिंड के झुंड के द्वारा Chandrayaan3 को इतनी भारी मात्रा में नुकसान हो सकता है कि Chandrayaan3 कोलैप्स कर सकता है। जी हाँ, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी अपडेट आ रही है। अभी अभी ISRO के वैज्ञानिक एस सोमनाथ ने बताया है कि जिस तरीके से Chandrayaan3 अपने निर्धारित समय और निर्धारित दिशा से तेजी से Chandrayaan3 चंद्रमा की सतह की तरफ जा रहा है, अब ऐसा लगता है कि मानो उसकी रफ्तार को ब्रेक लगाने के लिए उल्कापिंड आ चुका है। जी हाँ, बता दें आपको कि अभी अभी Chandrayaan3 के सामने उल्कापिंड का एक बहुत बड़ा झुंड आता हुआ दिखाई दे रहा है। Chandrayaan3 के कोलैप्स सेंसर ने इस उल्कापिंड को लगभग 3000 किलोमीटर दूर से ही डिटेक्ट कर लिया है। ISRO ने बताया कि हमने Chandrayaan3 में उल्कापिंड डिटेक्टर नाम का एक सेंसर लगा रखा था, क्योंकि हमें पता है कि अंतरिक्ष अनिश्चितताओं से भरा हुआ है। अंतरिक्ष में कभी की, कभी भी किसी को भी कुछ भी हो सकता है और खास करके चंद्रमा पर तो आए दिन उल्कापिंड गिरते रहते हैं। हम जो चंद्रमा पर दाग देखते हैं, दरअसल वो दाग नहीं, उल्कापिंड के गिरने की वजह से बने गड्ढे हैं जो हमें दाग के रूप में दिखाई देते हैं। तो Chandrayaan3 को लेकर के भी ISRO इस बात के लिए तैयार था कि Chandrayaan3 को उल्कापिंड का सामना करना पड़ सकता है और इसीलिए Chandrayaan3 में उल्कापिंड को डिटेक्ट करने वाले जो सेंसर हैं, जिसको कहते हैं एस्ट्रॉयड डिटेक्टर सेंसर, ये लगाए गए थे और इसी सेंसर ने 3000 किलोमीटर दूर आ रहे उल्कापिंड के एक झुंड को पहचान लिया है और तुरंत ISRO को मैसेज दे दिया है कि हम अब खतरे में हैं। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी अपडेट आ रही है। तो अब आगे क्या होगा, क्या नहीं होगा, ISRO ने क्या बताया इसके बारे में और कैसे बचेगा हमारा चंद्रयान, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे विस्तार से इसी वीडियो में। लेकिन उससे पहले बता दें कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन दबाकर हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और ISRO के इन बड़े कारनामे के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय ISRO लिख करके इस वीडियो को एक लाइक जरूर दें। तो दरअसल बता दें कि अभी-अभी ISRO के वैज्ञानिक एस सोमनाथ ने सभी साइंटिस्ट को बुला करके एक इमरजेंसी मीटिंग कंडक्ट कराई है। इस मीटिंग में चर्चा की गई है कि हमारे Chandrayaan3 के सामने उल्कापिंड का एक बहुत बड़ा झुंड आ गया है।
एस सोमनाथ ने बताया है कि हमारे Chandrayaan3 के सामने दो घंटे पहले भी उल्कापिंड का एक बहुत छोटा सा टुकड़ा आ गया था, जिसको हमारे उल्कापिंड को झेलने के लिए जो बनाया गया सेंसर है उसने झेल लिया। एस सोमनाथ ने बताया कि अभी दो घंटे पहले हमारे Chandrayaan3 के सामने एक छोटा सा उल्कापिंड आया था और हमारे Chandrayaan3 ने उसे झेल लिया। दरअसल Chandrayaan3 ने किया क्या कि Chandrayaan3 में जो लेजर बीम हथियार लगे हुए हैं, उस लेजर बीम हथियार के माध्यम से उसने उल्कापिंड के ऊपर लेजर किया और लेजर करने के बाद उस उल्कापिंड के कई टुकड़े हो गए और ये टुकड़े इतने छोटे हो गए कि मानो जैसे छोटे मोटे पत्थर हों, और ये पूरी तरीके से बिखर गए और उसमें से एक टुकड़ा आकर के चंद्रयान पर लगा भी। लेकिन हमारा Chandrayaan3 इतना मजबूत बनाया गया है कि छोटे मोटे टुकड़ों से उसको कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन अब जो उल्कापिंड का झुंड आ रहा है, इसको देख करके ISRO खुद भी चिंतित है। ISRO ने साइंटिस्ट की जब मीटिंग बुलाई तो उस मीटिंग में यह फैसला लिया गया कि इस उल्कापिंड से कैसे बचा जाएगा। तो ISRO ने एक फैसला लिया है। उस फैसले के बारे में बताने से पहले हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि आखिर ISRO के पास ऑप्शन क्या थे। ISRO के वैज्ञानिक एस सोमनाथ ने बताया कि ऐसे सिचुएशन में जब Chandrayaan3 अंतरिक्ष में हो, चंद्रमा की कक्षा में हो, भारत से बहुत दूर हो, तो ऐसी स्थिति में हमने Chandrayaan3 को उल्कापिंड से लड़ने और बचने के लिए दो ऑप्शन बनाए थे। पहला ऑप्शन देख लेते हैं, बचने वाला। दरअसल बताया गया है कि ISRO ने Chandrayaan3 में दिग सूचक यंत्र, ठीक है, और इसके बाद दिग और दिशा को बदलने वाला जो यंत्र है, ये दोनों लगा दिया है। और इसका काम बेसिकली ये होता है कि जैसे सामने से उल्कापिंड आ रहा हो या सामने से कोई और सैटेलाइट आ रहा हो, तो ऐसी स्थिति में Chandrayaan3 उस समय अपने जिस दिशा में वो जा रहा था उस दिशा को सेव करता है और फिर अपने ही दिशा को बदल लेता है, जिससे जो सामने आ रहा ऑब्जेक्ट होता है वो आसानी से चला जाता है और Chandrayaan3 को कोई नुकसान नहीं होता। फिर Chandrayaan3 जिस दिशा पर जा रहा होता है उस दिशा पर वापस लौट आता है। एक ऑप्शन ये है और दूसरा ऑप्शन है कि सीधा उल्कापिंड के ऊपर वार करना। ISRO ने बताया कि हमारे Chandrayaan3 में लेजर बीम हथियार लगाया गया है। उस लेजर बीम का हथियार का दरअसल काम ही यही है कि Chandrayaan3 को किसी भी ऑब्जेक्ट से सेव करना। बताया जा रहा है कि अगर Chandrayaan3 चाहे तो अपने लेजर बीम हथियार का उपयोग करके उल्कापिंड के कई टुकड़े कर सकता है और उन टुकड़ों को इतना छोटा किया जा सकता है कि जब वो सामने से आएंगे तो हमारे Chandrayaan3 के ऑब्जेक्ट पर कोई भी नुकसान नहीं होगा। ये दो विकल्प फिलहाल ISRO के पास हैं। ISRO ने जो साइंटिस्ट की मीटिंग बुलाई है वो इसीलिए बुलाई है कि इस मीटिंग में इस बात का डिसीजन लिया जा सके कि आखिर हम दोनों विकल्प में से कौन सा विकल्प चुनें।
हालांकि अभी इस मीटिंग का फैसला नहीं आया है, लेकिन शुरुआती रुझानों से पता चल रहा है कि ISRO दूसरा ऑप्शन चुनेगा। ISRO का मानना है कि हम लेजर बीम हथियार के माध्यम से उल्कापिंड के पूरे झुंड को कई भाग पर हमला करेंगे। हमला करने के बाद जब वो चूर चूर हो जाएंगे तब वो चंद्रयान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे और चंद्रयान आसानी से अपने रास्ते पर चलता जाएगा। लेकिन यदि हम दूसरा रास्ता अपनाते हैं, दूसरा रास्ता ये है कि Chandrayaan 3 को अपनी दिशा से हटा देना और वापस से उसी दिशा पर ले आना। अगर ऐसा किया जाता है तो Chandrayaan 3 में एक्स्ट्रा फ्यूल को यूज करना पड़ेगा, क्योंकि Chandrayaan 3 को अगर हम अपनी दिशा से हटाएंगे तो उसके लिए फ्यूल यूज करना पड़ेगा, फिर अपनी दिशा में वापस लाएंगे तो फिर उसके लिए अलग से फ्यूल यूज करना पड़ेगा और इन सभी चीज़ों के बीच समय चला जाएगा। तो समय अगर चला जाएगा तो हमारे लैंडिंग में देरी होगी। जो हमने निश्चित समय निर्धारित किया है 23 अगस्त शाम को 5 बजे का, तब लैंडिंग नहीं हो पाएगा, उससे देर होगा, करीब 2 से 3 घंटे की देरी हो जाएगी। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए हमें उसी डेट पर उसी टाइम पर लैंडिंग भी करानी है तो हमें Chandrayaan 3 को और स्पीड में ले जाना होगा। इन सभी चीज़ों को देखते हुए ISRO, यह लग रहा है कि ISRO यही फैसला करेगा कि लेजर बीम हथियार के माध्यम से उस उल्कापिंड को तोड़ दिया जाए, जिससे चंद्रयान के पास जो फ्यूल है उसका खर्च ना, उसको खर्च न करना पड़े और साथ ही साथ Chandrayaan 3 को बार बार अपना दिशा न बदलना पड़े, क्योंकि अंतरिक्ष जो है अनिश्चितताओं का घर होता है। वहाँ पर जितना हम सोचते हैं उतना आसान सब कुछ नहीं होता है। इसीलिए दूसरा विकल्प अपनाने पर जोर दिया जा रहा है। अब आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ISRO को कौन सा विकल्प अपनाना चाहिए, option number A laser beam वाला विकल्प या ऑप्शन नंबर 2 अपनी दिशा को बदलने वाला विकल्प। अगर आपको लेज़र बीम हथियार पसंद है तो कमेंट बॉक्स में लिखें ए। अगर आपको दिशा बदलने वाला ऑप्शन सही लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिखें बी, जिससे हमें पता चल सके कि आप क्या चाहते हैं। लेकिन इन सभी चीज़ों के बाद ISRO ने बताया है कि अगर हम जो भी ऑप्शन अपनाते हैं उन सभी ऑप्शन के बाद भी चंद्रयान को सेफ रखने का जो चांसेस हैं वह 99% हैं। जी हाँ, मतलब कि इन सभी ऑप्शन के बाद भी हम चंद्रयान को आसानी से बचा सकते हैं और चंद्रयान हमारा लैंड कर सकता है। लेकिन फिर भी चंद्रयान को लेकर के ISRO 1% भी रिस्क नहीं ले सकता है। इसीलिए Chandrayaan 3 को कैसे क्या किया जाए, इसके लिए इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई है। अब इस मीटिंग का जो भी फैसला होगा हम आपको कुछ देर बाद अपडेट कर देंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मीटिंग की जो भी अपडेट होगी आपको तुरंत बताया जाएगा।